सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। देखिएगा आज का एक इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो आप सभी फटाफट जल्दी से लाइव आ जाएं। हम लाइव आ चुके हैं, फटाफट मुझे चैट बॉक्स में रिस्पॉन्ड करें कौन कौन आज की क्लास में प्रेजेंट है। ठीक है, अगर आप सभी इस वीडियो को लाइव हो जाने के बाद देख रहे हो तो आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है कि किस किस ने आज की क्लास को अटेंड किया है। ठीक है, आपका नाम आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। इससे क्या होता है कि मुझे ये पता चलता है कि कितने कैडेट्स तक ये वीडियो पहुंच रहा है, कितने कितने कैडेट्स ने ये वीडियो देखा है। तो फटाफट जल्दी से मुझे रिस्पॉन्ड करें। आज का एक इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है 7.62 mm SLR rifle के ऊपर है और इस पीडीएफ को बनाने में मुझे दो दिन लग गए हैं। ठीक है, एक अच्छा खासा नॉलेज आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए बहुत सारे बच्चे आ चुके हैं लाइव, आप सभी का स्वागत है। बिल्कुल बहुत बढ़िया, शाबाश सभी लोग जितने बच्चे लाइव आ चुके हैं। तो देखिए आप सभी को इस वीडियो को लास्ट में जैसे ही कंप्लीट आप पूरा वीडियो देखोगे, इस वीडियो को आपके सारे दोस्तों के साथ शेयर कर देना है। ठीक है, सभी कैडेट्स आपके व्हाट्सएप ग्रुप में, आपके फेसबुक पर, ट्विटर पे, जहां पे भी हो सभी जगह पे शेयर कर दो। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे एक बनता है कि 7.62 mm SLR, SLR, ठीक है, SLR का पूरा नाम क्या है? 7.62 mm SLR का पूरा नाम क्या है? यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है। ठीक है, बहुत बार आपने सुना भी होगा, हमने, हम हमेशा क्या बोलते हैं 7.62 mm SLR, तो इसका पूरा नाम क्या है भाई? इसका पूरा भी नाम होता है। ठीक है, हम इसको शॉर्ट में बोलते हैं। ठीक है, तो मुझे सबसे पहले आपको ये बताऊंगा कि देखिएगा ये यहाँ पे दो यम दिख रहे हैं आपको। ठीक है, यम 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 का मतलब होता है मिलीमीटर। क्या होता है ये दो यम का मतलब मिलीमीटर। ठीक है, मिलीमीटर होता है। तो SLR का फुल फॉर्म क्या होता है? Self loading rifle. SLR का फुल फॉर्म क्या होता है? Self loading rifle. तो देखिए 7.62 mm SLR का पूरा नाम क्या है? तो इसका जो पूरा नाम है वो 7.62 mm self loading rifle 1A1। क्या है? 7.62 mm self loading rifle 1A1। ये जो है वो पूरा नाम है SLR rifle का। याद रखो, अगर किसी ने अगर आपसे पूछा कि SLR rifle का पूरा नाम क्या है, तो देखिए यहाँ पे आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाई देगा, यही नाम आपको बताना है। ये आपके एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है। क्लियर है? तो चलिए, तो आज के इस वीडियो में हम SLR rifle की पूरी खूबियां जानेंगे, उसकी विशेषताएं क्या है, ठीक है, उसमें कितने मैगजीन राउंड्स भरे जाते हैं, वह उसका रेट ऑफ फायर क्या है, ये सभी डाउट्स ना आज की इस, इस वीडियो में पूरे क्लियर करेंगे। ठीक है, तो आप देख सकते हो, देखिए ये जो है भाई ये SLR rifle है, आप देख सकते हो। ठीक है, इसको अच्छे से देख लेना। तो सबसे पहले पहला सवाल यहाँ पे आता है कि SLR rifle का कैलिबर कितना होता है। तो SLR rifle का जो कैलिबर होता है वो होता है 7.62 mm, 7.62 मिलीमीटर का उसका कैलिबर होता है। क्लियर है?
चलिए अब सेकंड क्वेश्चन कि एसएलआर राइफल की लंबाई, लेंथ कितनी होती है, एसएलआर राइफल की लंबाई कितनी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप पहले ये बातें यहाँ पे समझ लीजिए, ठीक है। यहाँ पे एक बात मैं आप सभी को बता दूँ, शॉर्ट बट, नॉर्मल बट और long butt, short butt, normal, normal butt और लॉन्ग बट, ठीक है, ये तीन बट है। तो देखिए ये वाला हिस्सा जो होता है ना, ये वाला जो हिस्सा होता है ये क्या कहलाता है, इस हिस्से को जो है हम क्या कहते हैं, इस हिस्से को हम बट कहते हैं, ठीक है, बट कहते हैं। तो इसी तरह से जो एसएलआर राइफल के हैं, एसएलआर राइफल के जो बट है वो तीन पार्ट्स में उसको डिवाइड किया गया है, ठीक है। कई जगह पे आपको छोटा बट मिलेगा, कई जगह, जगह पे आपको नॉर्मल बट मिलेगा, कई जगह पे ये बड़ा भी बट मिलेगा, ठीक है। तो ये अलग-अलग इस राइफल के टाइप्स है। तो देखिएगा अगर उसके हिसाब से अगर हम देखेंगे तो हमें राइफल की लेंथ जाननी है। कहां से देखेंगे हम, यहां से लेकर तो ये यहां तक इस राइफल की पूरी लेंथ कितनी है। तो एसएलआर राइफल की लेंथ कितनी है, तो अगर शॉर्ट बट के हिसाब से देखेंगे तो उसकी जो लेंथ है वह है 44.35 इंच, ठीक है। मैं यहाँ पे इंच में बता रहा हूं, आप सभी देख सकते हो, यहाँ पे आपको मिलीमीटर में भी दिख जाएगा, ठीक है। तो शॉर्ट बट में अगर बात करेंगे तो हम 44.35 इंच इसके लेंथ होती है पूरी। चलिए उसके बाद बात करते हैं तो नॉर्मल बट के हिसाब से अगर देखेंगे तो इसकी जो पूरी एसएलआर की जो लेंथ होती है वो होती है 44.85 इंच, ठीक है। तो अगर लॉन्ग बट के हिसाब से देखें तो लॉन्ग बट के हिसाब से जो इसकी एसएलआर की लंबाई होती है वो होती है 45.35 इंच, 45.35 इंच इसकी जो है वो लंबाई होती है। क्लियर है? लंबाई हम कहां से नापेंगे, यहां से लेके ये बर्ड से लेके तो यहां तक की जो पूरी लंबाई होगी, जैसे कि 44.35 इंच। क्लियर है? ये समझ में आया आप सभी को? इसके बर्ड जो है वो तीन टाइप्स के होते हैं, शॉर्ट बर्ड, नॉर्मल बर्ड और लॉन्ग बर्ड, ठीक है। अगर बर्ड यहाँ पे बढ़ता है तो आपकी जो लेंथ है वो भी थोड़ी सी बढ़ेगी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सभी चीजें आराम से सीखो। अगर सेशन अगर अच्छा लग रहा हो, कुछ नई चीजें सीखने को मिल रही है तो एक बार लाइक बटन दबा दो और वीडियो को कंप्लीटली देखो, तभी पूरी चीजें आपको समझ में आ जाएगी। तो देखिए अब बात करेंगे length of, length of rifle with bayonet. Bayonet के साथ राइफल की लेंथ कितनी होती है बॉयनेट के साथ। अब देखिए बहुत सारे बच्चों को यही समझ में नहीं आ रहा है कि बॉयनेट होता क्या है। देखिए जो बॉयनेट जो होता है आप यहाँ पे देख सकते हो, ये वाला आगे वाला जो हिस्सा आपको दिख रहा है यहाँ पे चक्कू के जैसा वो हिस्सा दिख रहा है आपको, इसको बॉयनेट कहा जाता है। हिंदी में अगर बात करेंगे तो इसे संगीन कहा जाता है, संगीन। अब देखिएगा ये वाला हिस्सा, ये बॉयनेट यहाँ पे क्यों लगाया जाता है, ठीक है, यहाँ पे ये बॉयनेट क्यों लगाया जाता है इस बात को भी तो समझ ली, ले, लेंगे पहले। तो देखिएगा कभी क्या होता है कि जब भी हम लड़ाई में, लड़ाई के दौरान हमारी गोलियां खत्म हो जाती है, जब लड़ाई के दौरान हमारी गोलियां खत्म हो जाती है तो फिर देखिएगा गोलियाँ खत्म होगी तो भाई हम लड़ेंगे कैसे? हाथ से? तो हाथ से तो लड़ेंगे, लेकिन ये अगर हमारे राइफल को अगर ये बॉयनेट होता है तो सीधा हम कर सकते हैं, ठीक है? क्लियर है? इसीलिए जो है ये बॉयनेट जो है वो राइफल को लगाया जाता है। क्लियर है? समझ में आ रहा आपको? इसे बॉयनेट कहा जाता है। अगर हिंदी में बात करेंगे तो इसे संगीन कहा जाता है, ठीक है? ये क्यों, इसका इस्तेमाल क्या है आप सभी को पता चल गया अभी। क्लियर है? हाँ, तो अगर आपकी राइफल की गोलियाँ अगर खत्म होती है तो इससे भी आप शत्रु को खत्म कर सकते हो। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या आ रहा है कि length of rifle with bayonet, rifle की संगीन के साथ कितनी, SLR Rifle की संगीन के साथ कितनी लंबाई होती है। तो अभी हमने क्या देखा था, सुनो यहाँ पे ध्यान दो, ये वाला पार्ट जो है हमने यहाँ पे देखा था, यहाँ पे आपको यहाँ पे नहीं, वो वाला जो संगीन है वो बॉयनेट यहाँ पे आपको नहीं दिखाई देगा। क्यों नहीं दिखाई देगा? क्योंकि हमने यहाँ पे सिर्फ SLR Rifle की लेंथ देखी थी बर्ड के हिसाब से, लेकिन यहाँ पे हम जो है वो पूरे राइफल की लेंथ देख रहे हैं, ठीक है, पूरे राइफल की लंबाई देख रहे हैं। तो ये पूरे पूरे राइफल की लंबाई कितनी होगी, तो इसकी 55 इंच। मैं यहाँ पे आप सभी को इंच में बता रहा हूं, आप देखिए यहाँ पे एमएम में भी आपको पता चल जाएगा। क्लियर है? तो पूरी राइफल की लंबाई कितनी होती है, तो बॉयनेट के साथ अगर संगीन जुड़ा हो तो राइफल की लंबाई, SLR Rifle की लंबाई कितनी होती है, तो 55 इंच होती है। क्लियर है? चलिए चीजों चीजें को समझे, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो वीडियो फिर से देखिए एक बार, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। ठीक है, आप, आप सभी को मैं चार्ट बॉक्स में रिप्लाई दे रहा हूं, टेंशन ना लीजिए। ठीक है, चलिए उसके बाद अब बात करते हैं वजन। वजन, हमें SLR Rifle का वजन कितना होता है ये पता नहीं होता है। SLR Rifle का वजन कितना होता है, तो SLR Rifle का खाली मैगजीन से, ठीक है, ये जो ये इस हिस्से को क्या कहा जाता है, मैगजीन कहा जाता है, मैगजीन। उसमें क्या हम गोलियाँ भरते हैं, क्या भरते हैं, गोलियाँ भरते हैं। देखिएगा इस ये जो मैगजीन है भाई, ये मैगजीन क्या है, खाली है, उसमें गोलियाँ नहीं है, ये मैगजीन खाली है। खाली मैगजीन के साथ SLR Rifle का वजन कितना होता है, तो 4.4 केजी, 4.4 किलोग्राम होता है। खाली मैगजीन के साथ SLR Rifle का वजन कितना होता है, तो 4.4 केजी होता है। क्लियर है? चलिए उसके बाद अब और बात करते हैं, सेकंड नंबर क्वेश्चन देख लीजिए कि भरी हुई मैगजीन के साथ, अभी ये जो क्या है, ये क्या है, ये हिस्सा क्या है, ये पार्ट क्या है, तो मैगजीन है वो, उस मैगजीन में गोलियाँ भरी हुई है, फुल भरी हुई है गोलियाँ, ठीक है, उसमें गोलियाँ भरी हुई है। तो भरी हुई मैगजीन के साथ ये पूरे SLR Rifle का वजन कितना हो जाएगा भरी हुई मैगजीन के साथ, तो 5.1 केजी, 5.1 केजी इसका पूरा वेट हो जाएगा भरी हुई मैगजीन के साथ। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
Okay, rifle with full magazine and bayonet. अब देखिए भरी हुई मैगजीन और संगीन के साथ, भरी हुई मैगजीन, मैगजीन तो भरी हुई है और साथ में उसको क्या जुड़ा हुआ है, संगीन भी जुड़ा हुआ है। देखिए ये क्या है भाई, ये क्या है, ये मैगजीन है, मैगजीन भरी हुई है वो भी जुड़ी है और साथ में क्या है, ये बॉयनेट, ठीक है, ये बॉयनेट है, संगीन भी जुड़ा हुआ है। अभी हमने देखा था इसमें, तो ये यहाँ पे देखिए आपको दिख जाएगा, यहाँ पे संगीन जो था वो नहीं जुड़ा हुआ था, अभी यहाँ पे जो है आपको संगीन जुड़ा हुआ नजर आएगा। तो इस पे क्वेश्चन कैसे बनता है कि भरी हुई मैगजीन और संगीन के साथ एसएलआर राइफल का वजन कितना होता है, तो 5.392, 92 केजी, मतलब कि हम अगर अप्रोक्सीमेटली इसको मानेंगे तो 5.4 केजी, ठीक है, 5.4 केजी इसको हम बोल सकते हैं। इसमें मैगजीन भी है, फुल मैगजीन कौन सी है, फुल भरी हुई मैगजीन है और साथ में यहाँ पे संगीन भी जुड़ा हुआ है, बॉयनेट भी जुड़ा हुआ है। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं कि भाई अब ओके, वो तो बहुत सारे बच्चों को मैंने पहले ही बताया था कि बॉयनेट क्या होता है, संगीन क्या होता है। बॉयनेट आप देख सकते हो इस तरह से वह बॉयनेट होता है। अब बॉयनेट का सिर्फ हमें यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा गया है, तो सिर्फ बॉयनेट का वजन कितना होता है। भाई ये बॉयनेट है ना, इसका वजन कितना है सिर्फ बॉयनेट का, तो बॉयनेट का जो वेट है वो 0.283 ग्राम, क्या हो जाएगा इसका वेट, 0.283 ग्राम, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये सिर्फ, अ, एसएलआर के बायोनेट का वजन है। क्लियर है? चलिए मैं आप सभी को सभी चीजें मैं एक एक चीजें एक्सप्लेन करके समझा रहा हूं ताकि आपको जो है ना इसकी तस्वीर आपके माइंड में बैठी रही है। जब भी इसके ऊपर अगर कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको उस, उस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को अच्छे से पता हो, ठीक है। अब देखिए भाई ये, ये वाला पार्ट क्या होता है, तो ये पार्ट होता है मैगजीन। क्या होता है, मैगजीन। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम गोलियां भरते हैं, ठीक है। इसमें क्या करते हैं हम पूरे गोलियां, इसमें गोलियां भरी जाती है राइफल में, ठीक है। ये पार्ट में क्या होती है, पूरी गोलियां होती है, ठीक है। तो ये जो है ये खाली है भाई, इसमें क्या है, गोलियां नहीं है, ये खाली है। तो एम्प्टी मैगजीन, एसएलआर के खाली मैगजीन का वजन कितना होता है, एसएलआर के खाली मैगजीन का वजन कितना होता है, तो 255 ग्राम। कितना होता है, 255 ग्राम। खाली मैगजीन की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। इसमें गोलियां नहीं है, आपने राइफल से मैगजीन को अलग कर दिया और अगर इसको, अगर आप इसको वे काउंट करते हैं तो इसकी जो, अ, वेट है वो 255 केजी, दो सौ, अ, 255 ग्राम, 255 ग्राम इसका वेट हो जाएगा खाली मैगजीन का। क्लियर है? चलिए ओके, अब बात करते हैं फुल मैगजीन, एसएलआर के भरी मैगजीन का वजन कितना होता है। एसएलआर के भरी मैगजीन का, तभी हमने क्या देखा था, खाली मैगजीन, अभी क्या देख रहे हैं हम, भरी मैगजीन। देखिए यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि पूरे इसमें गोलियां इसमें पूरी भरी हुई है, तो भरी हुई मैगजीन का वेट कितना होता है, तो 709 ग्राम, 709 ग्राम इसका वेट हो जाएगा, 0.709 केजी, ठीक है, केजी, केजी से अच्छा है कि आप 709 ग्राम ही याद रखो इसे अच्छा, ठीक है, 709 ग्राम। क्लियर है, चीजें समझ में आ रही है। कौन सी, एसएलआर की भरी मैगजीन का वजन, सिर्फ ये मैगजीन है और ये भरी हुई है, और भरी मैगजीन का वजन कितना होता है, तो 709 ग्राम होता है। चलिए, सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक बटन दबा दीजिए। अब बहुत सारे नए स्टूडेंट है भाई, उन्होंने कभी इस तरह से डीप में नहीं समझा है, तो उनको उनका ये जो वीडियो है वो उनके ऊपर से जा रहा होगा, ठीक है, किसी को नहीं समझ में आ रहा होगा कि ये सर बता क्या रहे हैं, तो फिर से आप एक बार वीडियो को देख लीजिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए अब बात करते हैं कि rate of fire, rate of fire, rate of fire का मतलब क्या है कि आप एक मिनट में कितने फायर कर सकते हो, कितनी गोलियां फायर कर सकते हो एक मिनट में, ठीक है। वो एसएलआर अगर मान लो यार आपके पास क्या है, एक SLR Rifle है, उस राइफल से आप एक मिनट में कितनी गोलियां फायर कर सकते हो, तो ये हम रेट ऑफ फायर में देखेंगे। तो देखिए एसएलआर के तीन रेट ऑफ फायर होते हैं, एक तो नॉर्मल रेट, उसके बाद होता है रैपिड रेट, और एक होता है फास्टर देन रैपिड। तो नॉर्मल रेट जो है उसका वो पांच राउंड पर मिनट में वो फायर कर सकता है, ठीक है, आराम से पांच राउंड, ठीक है, पांच गोलियां, पांच राउंड पर मिनट, पांच गोलियां एक मिनट में आराम से वो फायर कर सकता है। अगर रैपिड रेट की अगर बात करेंगे तो 20 राउंड्स पर मिनट्स में जो है वह फायर कर सकता है, ठीक है। रैपिड का अगर बात करेंगे तो 20 गोलियां एक मिनट में वो फायर कर सकता है आराम से। फास्टर देन अगर रैपिड की बात करें तो 60 राउंड पर मिनट तक भी वो जो गोलियां है वो फायर कर सकता है। 60 राउंड्स भी एक मिनट में वो फायर कर सकता है। कौन? SLR Rifle. क्लियर है? आप देखिए faster than rapid rate, SLR का फास्टर देन रैपिड रेट कितना होता है, तो 60 राउंड पर मिनट का होता है। ये वाला आप याद रखो, ये आपके Exam में पूछा जाएगा। क्लियर है? चलिए तो नेक्स्ट अब बात करते हैं रेंज। रेंज, अब रेंज क्या होती है, देखिएगा आपके पास क्या है तो राइफल है, अगर आप राइफल से फायर करोगे तो वो कितने दूर तक जाएगी, मतलब कि मान लो अगर यहाँ पे आप हो तो ये कितने, यहां से अगर आपने फायर किया तो वो कितने दूर तक जाएगी, कितने दूर तक वो जाएगी, ठीक है। राइफल से, राइफल में से जो गोली निकलकर कितने दूर तक जाएगी, तो इसमें हम दो इसमें बांटेंगे, एक तो इफेक्टिव रेंज, इसका कारगर जो रेंज है वो होता है मीटर का। कितना होता है? 275 मीटर का। और अगर इसको यार्ड्स में अगर हम बोलेंगे तो 300 यार्ड्स। देखिए मीटर अलग है, यार्ड्स अलग है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, यार्ड्स अलग है और मीटर अलग है। 275 मीटर बोलो या एक तो 300 यार्ड बोलो, दोनों में से आप कुछ भी याद रख सकते हो या दोनों भी याद रखो, ठीक है। इफेक्टिव रेंज मतलब कि आराम से अगर आप एसएलआर से अगर फायर करते हो तो कितने दूर तक जाएगी वो, वो 275 मीटर तक आपकी गोली जाएगी। या अगर उसको यार्ड्स में अगर हम कन्वर्ट करते हैं तो 300 यार्ड तक जो है आपकी गोली आराम से जाएगी। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं कि साइट रेंज के अगर हिसाब से अगर गोली आपकी जो है वो 200 यार्ड से 600 यार्ड तक आपकी गोली आराम से चले जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, तो याद रखो ये। ओके, अब बात करते हैं साइट रेडियस। साइट रेडियस तो इसका जो साइट रेडियस होता है राइफल का वो होता है 21.77 इंच का, ठीक है। साइट रेडियस की अगर बात करेंगे तो 21.77 इंच। चलिए अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि number of grooves, number of groove, ठीक है, ग्रूव, ग्रूव किसे कहते हैं कि बैरल, बहुत सारे बच्चों को ये आपने कई जगह पे ये वर्ड सुना होगा ग्रूव, तो ग्रूव किसे कहते हैं भाई कि बैरल में खांचे, ठीक है, बैरल में खांचे को ग्रूव कहते हैं। देखिएगा आप, आप देख पा रहे हो, मान लो ये क्या है भाई, ये एक राइफल है, ठीक है, ये राइफल है, ये राइफल का मुंह देखो आप, ठीक है, ये राइफल का मुंह देखो, ये राइफल का क्या है भाई, मुंह है। तो ये मुंह पे देखो आप, ये कुछ खांचे आपको दिखाई दे रही है इसमें, देखो सही तरह से ये खांचे आपको दिखाई देंगे, ठीक है, ये खांचे जो है आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, ये खांचे देखो, इसी को हम ग्रूव कहते हैं, इसी को हम खांचे कहते हैं, ठीक है। बैरल में कटा वाले हिस्से को ग्रूव कहते हैं। ग्रूव किसे कहते हैं? तो बैरल के कटा वाले हिस्से को ग्रूव कहते हैं। तो ये आपको जो छोटे-छोटे कटा वाले जो हिस्से दिख रहे हैं ना, इसको हम क्या कहते हैं, तो इसे हम ग्रूव कहते हैं। क्लियर है? तो देखिए ये जो है, ये फोटो जो है वो एसएलआर का नहीं है, तो इसमें आपको ज्यादा खांचे भी दिख सकते हैं। लेकिन एसएलआर में कितने खांचे होते हैं, तो कितने खांचे होते हैं, तो छह खांचे होते हैं, छह, याद रखो ये इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में भी पूछा जाएगा। तो एसएलआर में कितने ग्रूव होते हैं, तो छह ग्रूव्स होते हैं। क्लियर है? यहाँ पे भी देख सकते हो, ये राइफल का मुंह है, यहाँ पे देखो इस तरह से आपको कुछ खांचे दिखाई दे रहे हैं, इसी को हम ग्रूव कहते हैं। क्लियर है? सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक बटन दबा दो और वीडियो कंप्लीट हो जाने के बाद इस वीडियो को आपको शेयर भी कर देना है। चलिए पिच की बात करेंगे तो 12 इंच की इसकी पिच होती है। Twist of rifling right hand से करते हैं। चलिए कैलिबर जो होता है 7.62 mm का होता है। ये बाकी चीजें हमारी कोई काम की नहीं है, तो सिर्फ यहाँ पे ये वाली ध्यान दो। मजल वेलोसिटी, मजल वेलोसिटी कितनी होती है, तो 2700 फीट प्रति सेकंड की इसकी मजल वेलोसिटी होती है, ठीक है। मजल वेलोसिटी कितनी होती है SLR Rifle की, तो 2700 फीट प्रति सेकंड, या अगर हम इसको मीटर में बात करेंगे या 815 मीटर फीट प्रति सेकंड भी इसकी जो है वह मजल वेलोसिटी होती होती है, ठीक है। 815 मीटर या 2700 फीट प्रति सेकंड की इसकी मजल वेलोसिटी होती है। क्लियर है? चलिए, ये बाकी चीजें हमारी कोई काम की नहीं है। ओके, तो सिस्टम ऑफ ऑपरेशन, ये किस सिस्टम पे कार्य करती है, किस का सिस्टम पे कार्य करती है, तो ये गैस ऑपरेशन पे काम करती है। SLR Rifle जो है वह किस ऑपरेशन पे काम करती है, किस सिस्टम पे काम करती है, तो गैस ऑपरेशन पे ये काम करती है, ठीक है। अब बात करते हैं मैगजीन कैपेसिटी। मैगजीन कैपेसिटी, ठीक है, मैगजीन कैपेसिटी भाई ये क्या है, ये मैगजीन है। मैगजीन में हम जो गोलियां भरते हैं तो हर एक चीज की एक कैपेसिटी होती है, हर एक चीज की एक लिमिट होती है, ठीक है। जैसे कि आप सभी के भी नॉलेज की एक लिमिट होती है, या आप सभी को भी वीडियो देखने की एक लिमिट होती है, कितने देर तक वीडियो देखते हो आप भी, तो उसी तरह से एक मैगजीन की भी एक कैपेसिटी होती है, तो उसमें भी कितने, ठीक है, ये जो, जो भी चीजें मैं बता रहा हूँ आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा था, ठीक है। तो देखिए ये मैगजीन है, तो इसमें हम कितने गोलियां भर सकते हैं एसएलआर के मैगजीन में, तो इसमें हम 20 गोलियां भर सकते हैं। कितने, तो हम इसमें 20 गोलियां इसमें हम भर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो मैगजीन कैपेसिटी कितनी है एसएलआर की, तो 20 राउंड, 20 राउंड की इसकी मैगजीन कैपेसिटी होती है। क्लियर है? चलिए आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ एसएलआर के पार्ट्स भी आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, और साथ में एसएलआर किस पार्ट्स में खोला जाता है ये भी आपको यहाँ पे पता चल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो आप। क्लियर है? आ, ये सभी चीजें आप सभी को फिर से एक बार याद रखनी चाहिए, फिर से एक बार वीडियो देखो, सब सभी चीजें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो अगर आप सभी को क्वेश्चन पेपर देखना है, ठीक है, आप सभी का अगर आपका एग्जाम अगर नजदीक आ रहा है तो यहाँ पे आप क्लिक करो, यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन पेपर दिखाई देगा, पूरा सॉल्व किया है वो, उसके ऊपर क्लिक करके पूरा वीडियो देख लो, आप जो है आपके एग्जाम में अच्छे खासे ग्रेड से आप पास हो सकते हो। क्लियर है? और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों को शेयर भी कर देना है, आप सभी को शेयर कर देना है सभी को। क्लियर है? चलिए बिल्कुल मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जितने बच्चे लाइव देख रहे हैं बहुत बढ़िया, शाबाश। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायनारा अलविदा। आपका कीमती समय निकालकर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता हूं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।